मम्मी कहाँ गई है?
दुबई गया
दुबई गई। मम्मी फ़ोन वोन नहीं करती है? हाँ?
इतना बेहतर लागे इतना बेहतर लागे।
हाँ? अच्छा मम्मी भूल गई है बेटे को? हाँ?
हम फ़ोन गए।
भूल गई है। तो देखिए ये उस बेटे की पीड़ा है और एक पिता का दर्द है जो खुद मैं इनके चेहरे से साफ समझ सकता हूँ कि ये कितना भावुक हैं। भाई साहब Gaon Wale Reporter विष्णु प्रभाकर का आप सबको नमस्कार है। हम सबके गांव घर के कम पढ़े लिखे बुजुर्गों ने कहावत कहा कि जब औरतों को ज़्यादा छूट देंगे, आज की भाषा में कहें आज़ादी देंगे, तो वो कपार पे चढ़ जाएगी और जब कपार पे चढ़ जाएगी तो ज्योति मौर्य बन जाएगी, फिर आलोक मौर्य की तरह परेशान होना पड़ेगा। इन दिनों सोशल मीडिया पे एक मामला आप देख रहे होंगे, ज्योति मौर्य, आलोक मौर्य और बीच में एंट्री हो गई है मनीष दुबे की। ये मामला तो पूरे देश में जो है चर्चे में है। जनपद कुशीनगर में एक ऐसा ही मामला, लवकुश की शादी हुई थी अंगिरा से साल 2018 में। अंगिरा पढ़ी लिखी थी, एम ए की हुई थी और खुद लवकुश पढ़े लिखे थे, एम सी ए होल्डर और पढ़ने में तेज तर्रार। तो लवकुश ने मुझे जहाँ तक जो जानकारी मिल पा रही है अभी उनके घर पे पहुँचने के बाद, ये लगा लवकुश सोचे होंगे कि बीवी पढ़ी लिखी है, इसको आज़ादी देनी चाहिए, क्योंकि एक पढ़ा लिखा व्यक्ति हमेशा चाहता है कि समाज में औरतों को आगे किया जाए, और इन्होंने भी ऐसा किया और बीवी को लेकर पहुंच गए नोएडा। बीवी भी नौकरी करने लगी। उसके बाद इंदौर में जो है इस समय में जो है आ, बीवी को बीएड कराएं। और दूसरी सबसे बड़ी बात सोचिए कि आज के दौर में अगर यह जो वाक़या हुआ, अगर ये वाक़या आज के 10 साल पहले होता तो मुझे लगता है अंगिरा जो है लवकुश का पूरा जीवन भर चरण बंदन करे तो भी कम नहीं होगा, क्योंकि लवकुश ने एक हैंडीकैप, एक दिव्यांग, एक विकलांग महिला से शादी किया था और उसको पढ़ाए भी, उसको उस लायक भी बनाए कि वो नौकरी करने लगी। लगातार 18 महीने नौकरी करने के बाद कंपनी से ऑफर आया कि आप विदेश जा सकते हैं, यानी आप प्रमोशन ग्रेड पे आ गई हैं। अंगिरा ने अपने पति को बताया और यह बेचारे कहीं ना कहीं उसका साथ देने के लिए जो है पासपोर्ट बनवाए, उसको विदेश भेजने की तैयारी किए। सब ठीक चल रहा था। 14 महीने तक लगातार बात हो रही थी और जिस समय अंगिरा की सबसे ज़्यादा ज़रूरत उनके परिवार की थी, उस समय वो विदेश चली गई। उनका एक 18 महीने का बेटा छोड़कर चली गई और उस 18 महीने के बेटे को संभालने के लिए लवकुश खुद माँ और बाप दोनों बन गए, यानी सफाई से लेके सारी व्यवस्था करते रहे। और, और 14 महीने बाद पता चला है कि अंगिरा ने जो है तलाक की अर्जी दे दी है, यानी ज्योति मौर्य 2 हम कहें तो कम नहीं होगा। लवकुश जी, 2018 में आपकी शादी हुई थी, क्या है पूरा मामला जरा बताइए।
जी। सर 2018 में मेरी शादी हुई।
हम्म,
छः महीना तो साथ में हम लोग घर पे ही रहे।
हम्म,
तो वो कहें कि हम एमए किए हुए हैं, हम चाहते हैं कि बीएड कर लें।
हम्म, हम्म,
बीएड कर लेंगे तो हो सकता है फ्यूचर में दिव्यांग हैं तो सरकार फैसिलिटी मिल जाए।
हाँ हाँ। सरकार की फैसिलिटी मिल जाएगी, टीचर बन जाएँगे।
जी सर।
जी।
तो हम एडमिशन भी करा दिए अपने पैसे से।
हम्म हम्म।
उसके बाद ये कहने लगे कि जहाँ पे आप जॉब करते हैं हम भी साथ में चलेंगे।
हम्म हम्म।
तो हम तो पहले चले गए थे।
अच्छा।
फिर इनके भैया जो है हमारे पास भेज दिए।
हम्म।
तो ये लगे लोग दबाव बनाने इनके भैया इनके जीजा एक और हैं आशुतोष सिंह नाम है।
हाँ अच्छा अच्छा अच्छा।
इनके भैया का नाम देव सिंह देवचंद्र प्रज्ञा नाम है।
हाँ। अच्छा।
वो कहने लगे कि ये भी जॉब करेगी कहीं लगवा दीजिए।
हम्म।
तो मैंने मदरसन सुमी सिस्टम में जॉब लगवा दिया।
अच्छा। लगवा दिया आपने, कंटिन्यू जॉब करने लगी।
जी फिर 2020 तक कोरोना काल तक दोनों लोग जॉब करते रहे कोई दिक्कत नहीं थी।
हम्म। हम्म। मतलब ज़िंदगी सब ठीक ठाक चल रहा था।
सब ठीक चा कभी झगड़ा नहीं हुआ सर।
और इस पे इस बीच में बेटा भी पैदा हो गया था।
नहीं दो अट्ठा अट्ठारह अप्रैल 2020 को मेरा लड़का हुआ।
हाँ। हाँ। अच्छा।
फिर हम हॉस्पिटल में एडमिट हुए ईएसआई में।
हम्म ओके।
उसके बाद डिस्चार्ज होने के बाद हम लोग घर आए।
घर आए।
तो घर आए हमारे घर दस दिन रही उसके बाद मायके चली गई।
हम्म।
तो हम यहाँ दो महीने के आसपास रहे फिर चले गए कंपनी में अपना जॉब कंटिन्यू करने।
हम्म। अच्छा। जी जी।
तो जॉब कर रहे थे तो फिर इनका छः महीना पूरा हुआ तो ये कहें कि सर हम भी आएँगे आप अपना जॉब कंटिन्यू करेंगे।
हम्म।
तो ये सत्रह या अट्ठारह अक्टूबर 2020 को मेरे पास गई तो ये कह रहे हैं कि सर आप ही बच्चे को देख लीजिए अब मैं खुद विकलांग हूँ हमारे हाथ में दिक्कत है।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा आपकी वाइफ बोली आपसे बोली।
जी जी कि देख लीजिए बच्चे को मैं संभाल नहीं पाऊँगी आप अपना जॉब छोड़ दीजिए।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो इनके भैया भी प्रेशर दिए तो मैं अपना जॉब छोड़ के बच्चे को लगा संभालने।
हाँ। अच्छा छः महीने को मैं अच्छा मैं आपकी बात को रोकूँगा। देखिए लवकुश जी का जब बेटा छः महीने का हुआ तो पत्नी की आज़ादी के लिए अपनी नौकरी छोड़ दिए और खुद बाप और माँ दोनों की भूमिका निभाने लगे, बेटे को नहलाने से लेके उसको टॉयलेट, उसकी टट्टी तक साफ करने तक सब करने लगे।
जी। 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 जी सर।
उसके बाद ये सिला
ऐसा मतलब चलता रहा 2021 दिसंबर 18 दिसंबर को।
हम्म। हम्म।
तो ये कहीं उसी 18 दिसंबर को ये विदेश चली गई।
अच्छा अट्ठारह दिसंबर 2021 को।
दिस इक्कीस को।
ओके।
उसके बाद एक चौदह महीने तक कोई फरवरी तक कोई दिक्कत नहीं थी सर 2022 तक नहीं तेईस तक 2000 जी कोई डेली दो बार तीन बार बाबू को भी देखती थी क्या बना है सब कुछ ठीक चल रहा था।
बाईस तक। अच्छा समय समय पे फ़ोन कॉल पे बातचीत होती थी। हाँ। हम्म हम्म।
फिर एक लड़का डिस्टर्ब करने लगा उनको मुझे भी विमलेश नाम है उसका।
अच्छा। बिल्कुल।
तो इसी बात को उनके भैया से हम कहे तो वो कह रहे हैं तुम कौन होते हो हस्तक्षेप करने वाले उसके और उसके बीच में।
ओके। हाँ। अच्छा।
यहीं से वो दोनों लोग ब्लॉक कर दिए मेरा नंबर।
अच्छा आपका नंबर ब्लॉक कर दिए और आपको ये जो नोटिस आया है तलाक के अर्जी के लिए।
जी। तो जैसे हम कंपनी में गए थे कि हमारा बच्चा परेशान है तो कंपनी वाले उनको डिसमिस कर दिए।
हाँ। हाँ। अच्छा।
फिर वो कह रही हैं कि हम आपसे अपना अधिकार छीन लेंगे और मैं आपके पास नहीं रहूँगी, तलाक दूँगी।
हाँ। ओ कब की बात है?
ये सोलह दिसंबर को आई थी तो तेईस दिसंबर को शायद वो तलाकनामा डाल के चली गई।
अच्छा।
तो जब सम्मन हमारे घर आया तब मैं जाना हूँ सर।
अच्छा। अच्छा तो यानी ये चौदह महीने तक बात हुआ, उसके बाद बातचीत होना बंद हो गया।
जी, बंद हो गया।
अभी जब आप आई थी तो आपसे मिलने आई थी या फिर ऐसे नोटिस देने आई थी?
नहीं, वो हमसे मिली भी नहीं, ना बच्चे से मिले।
अच्छा, बच्चे से भी नहीं मिली।
नहीं, हम हमारा साढ़ू का घर है गोरखपुर में, आशुतोष सिंह नाम है, उनके घर पे रही, वहीं से तलाकनामा वो लोग दिलवाए और वहीं से बाहर बाहर ही चली गई।
अच्छा। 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 अच्छा, तो लवकुश के मोहब्बत का ये सिला मिला कि जी जानते जी इस महिला के लिए आपने अपना नौकरी छोड़ दिया, आप अपने बीसों साल जो पढ़ाई किए, एमसीए किए, जो आपका विज़न था वो सब छोड़ दिए, उसके बावजूद वो महिला छोड़कर चली गई।
जी सर। जी। छोड़ दिया। बी जी। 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 चली गई।
और सबसे बड़ी बात है कि जब वो विदेश गई तो इनके बच्चे की उम्र मात्र अठारह साल, सॉरी अठारह महीना, और अठारह महीने उस बच्चे को सबसे ज़्यादा नीड किसी की होती है तो माँ की ज़रूरत होती है, क्योंकि बेटा जो है माँ से ही सब कुछ कहेगा।
अट्ठारह अट्ठारह महीना।
लेकिन उस दौर में लवकुश ने अपने बेटे को संभाला। अब बेटा लगभग दो साल से ऊपर हो गया है, तीन साल हो गया है।
तीन साल से ऊपर।
और सोचिए कि उस महिला को आज़ादी का क्या सिला दिया कि जो व्यक्ति एक हैंडीकैप महिला, एक दिव्यांग महिला से शादी किया, उसका अपने साथ नाम दिया, उसको पढ़ाया, उसको जॉब दिलवाया और उसके लिए अपने सपने को तोड़ दिया। उसने इसकी ज़िंदगी को तार तार कहीं ना कहीं कर दी। अभी जो है लवकुश जी ये बताइए, अभी क्या जो नोटिस आया है, आप कोर्ट में पे, पेशी वगैरह का कुछ मामला चल रहा है क्या?
जी। जी, तो अभी तारीख है अट्ठाईस तारीख को, तो मुझे जाना है, लेकिन उनके भैया कह रहे हैं, धमकी दे रहे हैं कि मारेंगे पीटेंगे, तुम्हारा हाथ पैर तोड़ देंगे।
हम्म। अच्छा।
और कह रहे हैं कि उसके पहले ही वो कह रहे थे कि तुम कौन होते हो उसके, कि मैं स्टाम्प पेपर पर होशो हवास में लिखित देता हूँ कि वो तुम्हारे साथ नहीं रहेगी।
हम्म। अच्छा। हाँ। हम्म।
अब पहले तुम हमसे निपटो, हमारे घर से निपटो, फिर उससे निपटना।
हम्म। अच्छा।
ये मैं मोबाइल में रिकॉर्ड करके रखा हूँ सर।
अच्छा।
जी।
अच्छा, इन बीच में कभी-कभी क्या होता है, रिश्ते कुछ कंफ्यूजन में जो है दूर हो जाते हैं।
जी। जी।
क्या कुछ बातचीत करने की कोशिश किया आपने कि इस मामले को सुलह कर लिया जाए समझौता के साथ?
जी सर, मैं कई बार अपने साढ़ू के भी घर गया तो वो लोग भी भगा दिए, कहे तुमसे कोई मतलब नहीं है, तुम जाओ।
हम्म। अच्छा।
फिर मेरा साला रहता है गोरखपुर, वहाँ भी गए दो तीन बार, तो वो मुझे मारने के लिए उठ गया, तो मैं वहाँ से चला आया।
अच्छा।
फिर मैं अपने ससुर जी के घर पे गया तो वो कह रहे हैं कि वो लड़की ही मालिक है, हम उसके मालिक नहीं हैं।
हम्म। अब लड़की मालिक हुई, यानी लड़की जब तक बेकार थी, किसी लायक नहीं थी, तब तक तो मालिक आप थे, आज किसी लायक हो गई तो मालिक हो गई।
जी सर। जी। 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 जी।
अभी अगला रोल क्या होगा, क्या चाहते हैं लवकुश?
सर, मैं ये चाहता हूँ कि वो आएँ, अपने बच्चे को संभालें, क्योंकि मेरा परिवार बसे, नहीं तो उस बच्चे का भविष्य क्या होगा सर।
हाँ। जी जी। हम्म, बच्चा कहाँ है, जरा बच्चे को बुलाए, बच्चे को लेकर आ जाइए एक बार।
और
तो लवकुश का जो बेटा है तीन साल का है, और कहीं ना कहीं ऐसी घटनाएं समाज में उन तमाम औरतों के कैरियर के लिए बंदिशें बन जाती है। तमाम जो लड़कियां, तमाम जो बहुएं जो कुछ करना चाहती हैं, कहीं ना कहीं अंगिरा, ज्योति मौर्य जैसी जो बहुएं हैं, बेटी हैं, उनकी ऐसी हरकत से समाज में एक बड़ी पीड़ा होती है और तमाम लोगों के लिए, उनके फ्यूचर के लिए, तमाम महिलाओं के लिए जो है बातें रुक जाती हैं।
उधर देखो बेटा, चार चार
ये आपका बेटा, क्या नाम है इनका?
जी, मान सिंह नाम है।
ये मान सिंह है, तीन साल आपकी उम्र है। तो बाबू, अ, मम्मा की याद आती है, मम्मी की याद आती है कि नहीं?
दुबई गए दुबई गए
मम्मी कहाँ गई है? दुबई गई। मम्मी फ़ोन वोन नहीं करती है? हाँ?
इतना।
हाँ? अच्छा मम्मी भूल गई है बेटे को? हाँ? भूल गई है। तो देखिए ये उस बेटे की पीड़ा है और एक पिता का दर्द है जो खुद मैं इनके चेहरे से साफ समझ सकता हूँ कि ये कितना भावुक हैं कि बड़ी उम्मीद के साथ उनको भेजे होंगे कि दुबई जाएंगी तो उनके खुद के सपने पूरे होंगे और इनके परिवार के सपने पूरे होंगे। लेकिन हालत ये है कि अब जो है काफ़ी महीनों के सालों से बातचीत होना बंद हो गया, पाँच महीना से बातचीत होना बंद हो गया।
पाँच महीना हो गया सर। जी जी।
तो लवकुश आप चाहते हैं कि इस तरह जो है प्यार से इस मामले को सॉल्व किया जाए और आप अंगिरा के साथ रहना चाहते हैं।
जी सर। जी सर।
ओके। और अंगिरा का कहना है कि मैं आपके साथ नहीं रहूँगी।
जी, वो तो तलाकनामा दे कर गई है तो उसका तो मतलब यही हुआ ना सर कि मैं आप और वो कह भी रही थी कि न मैं शादी करूँगी न शादी करने दूँगी।
हाँ। हम्म।
बताइए सर।
न शादी करूँगी ना शादी करने दूंगी।
करने दूँगी।
तो एक बड़ा सवाल है और कहीं ना कहीं समाज पे ये सब एक बड़ा धब्बा भी है कि उन तमाम औरतों की, तमाम महिलाओं के जो जीवन में कुछ अच्छा होने वाला रहता है, ऐसी महिलाओं के चक्कर में ज्योति मौर्य हो या फिर अंगिरा हो, कहीं ना कहीं उनके करियर पे जो है बंदिशें लग जाती हैं, ताकि एक युवा जो है अपनी पढ़ाई लिखाई किया, खुद जॉब कर रहा था और पत्नी को जो है आगे बढ़ाने के लिए अपनी नौकरी छोड़ दिया, छः महीने के बेटे को पालने लगा और अब जो है उस मोहब्बत का सिला ये मिला है कि वह महिला विदेश जाने के बाद पति से बात करना छोड़ दी है और बेटा तीन साल का इंतज़ार कर रहा है कि मेरी माँ आएगी और मेरे पिता के साथ रहेगी और सारी शिकवा गिला गलतियाँ दूर हो जाएंगी। लेकिन इंतज़ार उस बात का है कि ये कब होगा और कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न और ज़्यादा आज़ादी देना यह लवकुश के लिए घातक हुआ और कहीं ना कहीं यह भी कह सकते हैं कि ये ज्योति मौर्य टू की कहानी से कम नहीं है। इस पूरे मामले पे आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। Gaon Wale Reporter का आप सबको नमस्कार।